हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे से प्लेटफॉर्म Let's Study India में। हम लोग B.Sc 4th same की मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने यूनिट 2 स्टार्ट किया हुआ है और इसमें भी हम bessel function के बारे में पढ़ रहे हैं। bessel function क्या होता है, इसका कंप्लीट सोल्यूशन कैसे ऑब्टेन किया जाता है, इसके रिकरेंस रिलेशन क्या होते हैं, इसकी ऑर्थोगोनलिटी कंडीशन क्या होती है, इसके वीडियोस हमने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, आप उन्हें देख के bessel function की कहानी अब तक समझ सकते हैं। ठीक, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं generating function of Bessel function. Generating function क्या होता है, नाम से क्लियर है, ऐसे रिलेशंस या ऐसे एक्सप्रेशन जो bessel function की पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को ही डिराइव कर सकते हैं या अपने खुद से जनरेट कर सकते हैं, ऐसे फंक्शन को हम लोग generating function बोलते हैं। तो generating function bessel function का होने का क्या मतलब है कि हम एक ऐसे फंक्शन के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं कि जिसको अगर हम एक्सपेंड कर दें तो उस एक्सपेंड करने के बाद जो एक्सपेंशन में टर्म होगा कहीं ना कहीं bessel function का ही टर्म उसके अंदर होगा। इसलिए हम कह रहे हैं कि हमारा दिया गया फंक्शन एक generating function होगा bessel function के लिए। ठीक है, एक ऐसा फंक्शन जो bessel function को जनरेट कर दे, इसलिए वो फंक्शन कहा जाएगा generating function of Bessel function. ठीक, आइए स्टार्ट करते हैं कि bessel function का generating function क्या होता है। इस तरीके से लिखे हुए क्वांटिटी है generating function of Bessel function, so that Jnx is the coefficient of t to the power n in the expansion of e to the power, ध्यान से देखिएगा, e to the power x by two, x by two bracket में t and then 1 minus t, और इसका अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो मल्टीप्लाई करने के बाद e to the power x t by two minus x by two t. ठीक है, हम इसका एक्सपेंशन अगर करें तो इसके एक्सपेंशन में t to the power n का जो कोएफिशिएंट होगा वो कौन होगा, वो होगा जे एन एक्स। वो कौन होगा, वो जे एन एक्स होगा। अगर हम इसको एक्सपेंड कर दें और इसमें t to the power n का कोएफिशिएंट चूज लें, चूज कर लें, तो चूज करने के बाद मुझे वो जे एन एक्स के फॉर्म में ही मिलेंगे, यानी मुझे जे एन एक्स मिल जाएगा। ठीक है, इसमें क्या करना है, और अगर आपको दोबारा जे एन एक्स चाहिए तो आप एक काम ये कर सकते हैं कि आप t to the power minus n के कोएफिशिएंट को भी चुन सकते हैं। ठीक है, आप इसके कोएफिशिएंट चूज कर लीजिए t to the power minus n, वो भी जे एन एक्स के ही कोएफिशिएंट देगा, लेकिन minus one to the power n आगे मल्टीप्लाई के फॉर्म में ही होगा तब। Also so that J N X is the coefficient of t to the power minus n multiplied by minus one to the power n in the expansion of this function. उसी फंक्शन का एक्सपेंशन किया जाए, अगर आप उसमें t to the power n के कोएफिशिएंट को चूज करते हैं तो वो जे एन एक्स देगा, जबकि t to the power minus n के कोएफिशिएंट को चूज करते हैं तो वो जे एन एक्स देगा, लेकिन minus one to the power n से आगे मल्टीप्लाई करने के बाद देगा। ठीक है, हमें ये चीज प्रूफ करनी है, हमें इस पार्ट का एक्सपेंशन करना है। इसके एक्सपेंशन के लिए दो चीजें लगाई जाएंगी, e to the power x के एक्सपेंशन और e to the power minus x का एक्सपेंशन आपको याद होना चाहिए। ठीक है, तो पहले आप ये नोट कर लीजिए कि bessel function के generating function को हम लिखते कैसे हैं। अगर आता है केवल कि generating function क्या होता है bessel function का, तो आप ये लिखेंगे। ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं, इस चीज को प्रूफ किया जाएगा कि इसी फंक्शन के एक्सपेंशन में क्या वाकई हमें जे एन एक्स के कोएफिशिएंट मिल जाते हैं। आइए देखते हैं प्रूफ।
प्रूफ। प्रूफ में क्या करना है हमें, हमें इस गिवन टर्म को एक्सपैंड करना है। We will expand, we will expand, expand e to the power x t by two minus x by कितना टू टी। हम इसको एक्सपैंड करेंगे। अच्छा, इसको एक्सपैंड करने का तरीका ये होगा कि आप पहले यहीं से इसको तोड़ दे दो पार्ट में, एक्स टी बाई टू कितना, x t by two into e to the power minus x by कितना टू टी। सही है, आपने इसको दो पार्ट में यहीं से तोड़ दिया। अब आप क्या करेंगे, now we know that, now we know that, हम ये जानते हैं कि e to the power x का एक्सपेंशन क्या होता है, one plus x plus x square upon two factorial, x power three upon three factorial, ऐसे चलता रहेगा। तो लास्ट वाला x power n upon n factorial, इसके आगे n plus one upon n plus one factorial, और होता तो n plus two upon n plus two factorial, और ऐसे ही सीरीज चलती रहती आगे तक। जबकि अगर e to the power minus x होता तो one minus x plus x square upon two factorial, x cube by three factorial, ठीक ऐसे चलता रहता आगे तक। फिर क्या होता, plus minus one to the power n x power n upon n factorial, ठीक अगला होता तो minus one to the power n plus one x to the power n plus one upon n plus one factorial, और अगला टर्म होता तो minus one to the power n plus two into x to the power n plus two divided by n plus two factorial, इतना होता, ऐसे ही चलते रहता। तो ये तो एक्सपेंशन होता है। तो वैसे ही एक्सपेंशन के टर्म मुझे यहां भी तो दिए गए हैं, e to the power x into to the power minus x, मुझे इसी फॉर्म को देखते हुए उसका एक्सपेंड करके लिख देना है, ठीक है। तो आइए इसी दोनों को यूज करते हैं और इक्वेशन वन, इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं और इक्वेशन वन को एक्सपेंड कर देते हैं। Use above formula and expand equation one. Use लिखना, using expansion rule, expansion rule in equation one, पहले वाले में एक्सपेंशन का रूल लगाएंगे। तो e to the power क्या था, एक्स टी बाई टू है into e to the power minus x by two t है, ठीक है, ये है। इसको एक्सपेंड करना हो तो पहले वाले टर्म का एक्सपेंशन क्या होगा बताओ जरा, पहले वाले टर्म का एक्सपेंशन क्या होगा, पॉजिटिव है तो सब पॉजिटिव चलेगा, वन प्लस एक्स हो गया, प्लस अगला क्या होगा, एक्स टी बाई टू का स्क्वायर होगा और वन अपॉन टू फैक्टोरियल भी आगे होगा, होगा। वैसे ही वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल होगा, एक्स टी बाई टू का क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। हम एनथ टर्म लिखेंगे तो one upon n factorial x t by two का पावर एन होगा, फिर one upon n plus one का factorial x t by two का पावर एन प्लस वन होगा, और अगर टर्म लिखे जाएं तो one upon n plus two factorial x t by two का पावर एन प्लस टू भी होगा, और टर्म ऐसे ही आगे तरफ चलता रहेगा। अभी तो केवल एक टर्म का एक्सपेंशन लिखा, अभी तो केवल एक टर्म का एक्सपेंशन लिखा, अभी दूसरे वाले टर्म का एक्सपेंशन तो बाकी है। ये इसमें मल्टीप्लाई में है तो हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे, ठीक। इसी में दूसरे वाले टर्म का एक्सपेंशन भी लिखते हैं, जरा देखना, इसका लिखेंगे ये ऑल्टरनेट साइन के साथ चलेगा, प्लस माइनस प्लस माइनस, तो कैसे चलेगा, one minus x t by two, one minus x t by two, फिर प्लस में आएगा one upon two factorial x t by two का कितना हो जाएगा, एक्स बाई टू टी है ना, सॉरी यहाँ एक्स बाई टू टी है, इसको ऐसे लिखिए one minus x by two t, फिर plus x by two t का कितना स्क्वायर और आगे कितना होगा टू फैक्टोरियल, टू फैक्टोरियल, फिर minus one upon three factorial x by two t का कितना हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। और ऐसे ही अगर चलता रहा आगे तक तो फिर बताओ minus one to the power n होगा डिवाइडेड बाई एन फैक्टोरियल होगा, एक्स बाई टू टी का पावर एन हो जाएगा। फिर करेंगे तो माइनस वन का पावर एन प्लस वन होगा डिवाइडेड बाई एन प्लस वन का फैक्टोरियल होगा और कितना आएगा, एक्स बाई टू टी का पावर कितना आ जाएगा, एन प्लस वन हो जाएगा। एक टर्म और लिखो तो माइनस वन का पावर एन प्लस टू होगा divided by n plus two का फैक्टोरियल होगा और फिर कितना होगा, एक्स बाई टू टी का पावर, बढ़ा दो पावर आगे, एन प्लस टू, और ऐसे ही सीरीज अभी आगे तक चलती रहेगी और ये हो गया प्रोडक्ट इनका। ठीक है, ये तो हमें पूरा पहले का एक्सपेंशन दूसरे का एक्सपेंशन मुझे ऐसे ही मिला हुआ है। ठीक है, एक पहले का एक्सपेंशन मैंने कर दिया और एक दूसरे का एक्सपेंशन कर दिया जो बिल्कुल सेम तरीके से ऐसे ही एक्सपेंशन हुआ। अब क्या करना है, मुझे इसी प्रोडक्ट में, मुझे इसी प्रोडक्ट में t to the power n के कोएफिशिएंट चूज करने हैं। मेरे पास ये प्रोडक्ट लिखा हुआ है, ठीक, ये प्रोडक्ट लिखा हुआ है, मुझे इसी में t to the power n के कोएफिशिएंट चूज करने हैं। लिखो चूज, या लिखो choosing the coefficient of, the coefficient of t to the power n in above product, in above product. ऊपर किए गए इस गुणे में हमें t to the power n के कोएफिशिएंट चूज करने हैं। बिल्कुल ध्यान से एकदम कंसंट्रेट करके आप t to the power n के कोएफिशिएंट चुनेंगे। देखिए जरा ध्यान से देखिएगा, t to the power n के कोएफिशिएंट चूज करने हैं। t to the power n normally हमें यहां दिख रहा है, हमें t to the power n यहां दिख रहा, ये रहा t to the power n। अगर ये t to the power n, पहले दोनों ब्रैकेट का हो रहा है मल्टीप्लाई, इसका और इसका मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, यहां रहा t to the power n, अगर ये पहले आएगा वन से मल्टीप्लाई करेगा तो इसमें t to the power n का कोएफिशिएंट मिलेगा। क्या मिलेगा coefficient, one upon n factorial x by two का power n। t to the power n का कोएफिशिएंट देखना है तो one upon n factorial x by two का पावर एन, ये पहला मिलेगा। आगे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो जब इसका मल्टीप्लीकेशन हम दूसरे वाले से करेंगे तो यहाँ टी का पावर एन प्लस वन है और यहाँ नीचे टी है, तो एक टी से यहाँ का एक टी कैंसिल हो जाएगा और टी पावर एन बचेगा। कोएफिशिएंट क्या बचेगा, one upon n plus one factorial x by two का पावर एन प्लस वन, और इसके पास पहले से भी एक्स बाई टू है तो एक्स बाई टू का पावर कितना हो जाएगा, एन प्लस टू हो जाएगा, हो जाएगा। तो ऐसे ही कोएफिशिएंट हमें चूज करने हैं, ठीक। तो हमारा सबसे पहला कोएफिशिएंट होगा, बारी बारी इसमें लिख रहा हूं, तो t to the power n के कोएफिशिएंट क्या होंगे, जो हमारा सबसे पहला कोएफिशिएंट बनेगा वो हमारा सबसे पहला कोएफिशिएंट देखते रहो, जो सबसे फर्स्ट वाला कोएफिशिएंट आएगा वो क्या आएगा, one by n factorial x by two का power n, one by n factorial, हाँ कितना आएगा, one by n factorial, one by n factorial और टी टू द पावर, हाँ x by two to the power n, ठीक है। ये हमारा कोएफिशिएंट है, पहला वाला कोएफिशिएंट है One upon n factorial x by two, इसका पावर कितना एन, ये हमारा पहला हो गया, ठीक, ये फर्स्ट हो गया। अब फर्स्ट के बाद सबसे पहला हो गया, अब सबसे पहले के बाद इसका दूसरा दूसरा कंपोनेंट कैसा आएगा, इसका इसका दूसरा वाला आएगा minus one upon n plus one का फैक्टोरियल, देखते रहो माइनस में आएगा कि प्लस में आएगा, चीजें आप देखते रहिए। यहाँ नेगेटिव है, यहाँ नेगेटिव है और दूसरा वाला कोफिशिएंट ये है। अगर ये मल्टीप्लाई करेगा इससे तो प्लस माइनस माइनस बनाएगा। One upon n plus one factorial तो वहाँ नीचे मैंने लिखा ही है, और पावर भी देखिए कितना है, पावर इसके पावर एन प्लस वन है, हमें t to the power n का कोफिशिएंट देखना है, तो x by two to the power n plus one बचेगा, और यहाँ एक्स बाई टू पहले से भी है तो एक्स बाई टू का पावर हो जाएगा एन प्लस टू, ठीक है, एक्स बाई टू का पावर हो गया एन प्लस टू, यहाँ हो जाएगा x by two, x by two का पावर हो जाएगा एन प्लस टू, ठीक है, एक प्लस हो गया एक माइनस हो गया, अगला वाला आएगा तो प्लस में आएगा, ठीक, कितना आएगा जरा देखना, अगला वाला जब मल्टीप्लाई करेगा तो इससे मल्टीप्लाई करेगा, इससे इससे दूसरे वाले टर्म से, तो कितना बचेगा, यहाँ बचेगा तुम्हारा वन अपॉन, देखो उसमें तो वन फैक्टोरियल था, कुछ फैक्टोरियल नहीं था, यहाँ फैक्टोरियल भी है, तो कितना होगा टू फैक्टोरियल तो होगा कोफिशिएंट में, ये n factorial n plus one factorial, तो अगला वाला कितना आएगा n plus two factorial, guess भी कर सकते हैं आप, ठीक। यहाँ देखो एन हुआ है, एन से पावर एन प्लस टू हुआ है, तो अगला पावर कितना हो जाएगा एक्स बाई टू का पावर एन प्लस कितना होगा फोर होगा, होगा कि नहीं, फोर कैसे हुआ देखो ना, यहाँ एक्स बाई टू का पावर टू है, एक्स बाई टू का पावर टू है, और यहाँ जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए एक्स बाई टू का पावर कितना है एन प्लस टू है, एन प्लस टू यहाँ टू वहाँ, तो एन प्लस फोर, टोटल पावर हुआ एन प्लस फोर। ऐसे हम लोग सीरीज को आगे लेके चलने वाले हैं। तो ये तो एक हो गया, मतलब ऐसे ही चल रही है आगे। अब ये एन प्लस फोर हो गया, एक सीरीज की वैल्यू निकल गई, ठीक है, ये हमारे पास एक सीरीज की वैल्यू निकल गई। ऐसे ही करके हम लोग आगे तक चलते रहेंगे अभी, ठीक। हम लोग t to the power n के कोफिशिएंट मैच करा रहे थे और t to the power n के कोफिशिएंट मुझे ऐसे ही मिले हुए हैं, ठीक है। इसको जरा अरेंज कर लिया जाए, इसको अरेंज कर लिया जाए तो कैसे हो जाएगा टर्म, जरा देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, वन अपॉन, अच्छा पहले ही पता है तुम्हें कि एन फैक्टोरियल जो होता है वो n factorial gamma n plus one होता है, पता था। गामा एन प्लस वन को हम लोग एन फैक्टोरियल लिखते हैं, लिखते हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं zero factorial, zero factorial value कितनी होती है, वन होती है, तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ ऊपर जो लिखा हुआ है नंबर, ऊपर जो लिखा हुआ है उसको माइनस वन का पावर जीरो बोल सकते हैं क्या, जरा देखना, किसी भी नंबर का पावर जीरो करने से कितनी वैल्यू मिलती है, अगर माइनस वन का पावर जीरो कर देंगे तो मुझे वन मिलेगा, वन लिखा हुआ है ऊपर, और यहाँ जीरो फैक्टोरियल लगा दें और एन फैक्टोरियल को गामा में लिख दें हम लोग एन प्लस वन, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसको ऐसे लिख सकते हैं x by two, x by two का पावर देखो यहाँ एन लिखा हुआ है, हमें n plus two times of zero लिखना हो तो कोई दिक्कत है नहीं, टू टाइम्स ऑफ जीरो लिखने का मतलब फिर से जीरो होगा और वन बचेगा, माइनस वन का पावर जीरो वन होता है तो वन ही है, जीरो फैक्टोरियल वैल्यू वन होती है, गामा एन प्लस वन फिर से एन फैक्टोरियल होता है, तो मैंने इसको चेंज किया इस फॉर्म में, ठीक। Minus one upon n plus one factorial है, यहाँ जीरो फैक्टोरियल था, यहाँ वन फैक्टोरियल लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, और ये हो जाएगा एन प्लस टू, गामा में लिखते हैं तो एक बढ़ जाता है, गामा एन प्लस टू। और यहाँ देखो यहाँ नेगेटिव में चल रहा है तो इसको पॉजिटिव कर दिया जाए और यहाँ माइनस वन का पावर वन कर दिया जाए, कोई दिक्कत होगी नहीं, माइनस वन आएगा, माइनस यहाँ माइनस बना देगा, तो यहाँ हो जाएगा अब एक्स बाई टू, इसका पावर कितना होगा n plus two into one कर दिया जाए, टू ही रहेगा, और प्लस फिर आगे चलते हैं, प्लस माइनस वन का स्क्वायर कर दोगे तो वन ही आएगा, वन लिखा हुआ ऊपर, नीचे हो गया टू फैक्टोरियल, गामा में कितना हो जाएगा टू है, गामा में जाते ही एक बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा एन प्लस थ्री हो जाएगा, और यहाँ एक्स बाई टू का पावर कितना हो जाएगा n plus two into two हो गया, और सीरीज ऐसे ही कहाँ जाएगी, अब आगे की ओर बढ़ती रहेगी। ठीक है, अब जरा आप देखिए इसी फॉर्म को आप थोड़ा और क्लोज देखिए कि जी एन एक्स की वैल्यू क्या थी, तो जी एन एक्स के फॉर्म में इसे कैसे लिखा जाएगा, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं माइनस वन का पावर जीरो, ठीक है, यहाँ जीरो फैक्टोरियल हो गया, इसको लिख सकते हो n plus one plus zero, सही है, एक्स बाई टू का पावर कितना n plus two times of zero plus minus one का पावर वन, नीचे देखो वन फैक्टोरियल, अंडर में कितना हो जाएगा n plus one plus one, सही है, n plus one plus one, ठीक है। अभी देखो फिर अगला वाला टर्म क्या होगा, इसमें x बाई टू का पावर कितना लिखा हुआ है n plus two into one, अब क्या होगा माइनस वन का पावर टू हो गया, टू फैक्टोरियल, इसको लिखा जाए n plus two plus one, ये भी सही है, और यहाँ पावर कितना हो जाएगा x, x by two, x by two का power n plus two into two, और सीरीज ऐसे ही आगे चलेगी। ठीक है, अभी देखो, अभी इस चीज को हम समेशन फॉर्म में लिखना चाहें तो समेशन में से कैसे लिखा जाएगा। अब इसे हम समेशन में लिखना चाहें तो देखो समेशन के फॉर्म में जीरो से स्टार्ट हुआ, जीरो वन टू थ्री ऐसे चल रहा है, इनफाइनाइट तक जाएगा, summation r from zero to infinitive, summation r from zero to infinitive, ये तो summation r from zero to infinitive हो गया। ये कितना हो जाएगा माइनस वन का पावर are हो जाएगा, zero factorial one factorial two factorial means r factorial हो जाएगा। गामा में कितना हो जाएगा n plus one, n plus two, n plus three, ऐसे चलता रहेगा ना, ये एन प्लस, हाँ ये एन प्लस वन है, n plus one plus zero है, एन प्लस वन ऐसे लिखना चाहिए, ये रॉन्ग है, n plus zero plus one, ठीक है, n plus one plus one, n plus two plus one, n plus three plus one, मतलब यहाँ के एन के बाद यहाँ जीरो से स्टार्ट हुआ है, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, और सब में प्लस वन है, इसका मतलब लिख सकते हैं n plus r then plus कितना one, then x by two और पावर देखो n plus two into zero, two into one, two into three, two into four, मतलब टू इंटू कितना आर। ठीक, अब जरा ध्यान से देखो तो ये पूरा का पूरा एक्सपेंशन किसका लिखा हुआ है, ये पूरा का पूरा एक्सपेंशन किसका लिखा हुआ है, जे एन एक्स का लिखा हुआ है। किसका लिखा हुआ है, जे एन एक्स का लिखा हुआ है। तो मैं बताया था जे एन एक्स की वैल्यू क्या होती है, जे एन एक्स पूरे के पूरे इसी एक्सपेंशन को हम लोग bessel function का सोल्यूशन जे एन एक्स बोलते थे, इसलिए इस पूरे के पूरे टर्म को हमने क्या लिख दिया है, इस पूरे टर्म को जे एन एक्स के फॉर्म में बोल रहे हैं। ये रहा, हमने देखा कि उस e to the power x by two t minus one by t का हमने एक्सपेंशन किया, उसमें t to the power n के कोफिशिएंट मैंने कलेक्ट कर लिए, तो t to the power n के कोफिशिएंट कलेक्ट करने के बाद मुझे क्या मिला, मुझे मिला कोफिशिएंट किसका, जी एन एक्स का। तो ये तो आपका पहला हो गया, आपके पहले वाले पार्ट में यही तो बोला गया था, पहले वाले पार्ट में बोला गया था bessel function के generating function में यही बोला गया है कि आप अगर उस तरीके के एक्सपेंशन को सॉल्व करते हैं तो आपको value t to the power n के कोफिशिएंट के फॉर्म में मिलेगी। देखो, so that J n x is the coefficient of t to the power n in the expansion of this. तो मैंने इसका एक्सपेंशन किया और t to the power n के कोफिशिएंट जब कलेक्ट करने गए तो मुझे जे एन एक्स के फॉर्म में ही सारे टर्म मिले हुए हैं। ठीक, एक फॉर्म इसका और बचता है कि अब t to the power minus n के कोफिशिएंट अगर निकालें तो वो भी जे एन एक्स आएंगे, लेकिन बाहर minus one to the power n से मल्टीप्लाई होके आएंगे। ठीक है, देखो मैंने इस फॉर्मूले का यूज किया एक्सपेंशन रूल का, और एक्सपेंशन रूल के तहत मैंने इसको ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद मैंने क्या किया, t to the power n के कोफिशिएंट मैच कराने चले गए। t to the power n के कोफिशिएंट कुछ इसी फॉर्म के आ रहे थे, तो मैंने इनको बनाया, फिर minus one to the power zero, zero factorial gamma लिखा, गामा के टर्म में करने पे n plus two into zero कर दिया। ठीक, इतना करने के बाद देखा कि मेरे ये सारे के सारे कोफिशिएंट किसके फॉर्म के बन रहे हैं, ये सारे कोफिशिएंट जो है वो जे एन एक्स के फॉर्म के बन रहे हैं। कितने? जे एन एक्स के फॉर्म में बन रहे हैं। इसका मतलब t to the power n के कोफिशिएंट को कलेक्ट करने पर हमें किसके कोफिशिएंट मिल जाएंगे, जे एन एक्स के कोफिशिएंट मिल जाएंगे। ठीक, तो ये एक पार्ट है generating function का। ठीक, आप स्क्रीनशॉट लेकर रखिएगा, बारी बारी से कंप्लीट करते भी चलिएगा। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। अब हमें क्या करना है, t to the power minus n के कोफिशिएंट मैच कराने हैं। अब लोग क्या करेंगे, t to the power minus n के कोफिशिएंट मैच कराएंगे। Now now we will choose the coefficient of the coefficient of t to the power minus n, t to the power minus n। अब आपको t to the power minus n के कोफिशिएंट मैच कराने हैं। अब t to the power minus n के कोफिशिएंट क्या होंगे, अब t to the power minus n के सारे कोफिशिएंट आपको चूज करके उसमें लिखने हैं और सारों को जैसे ही वैसे लिखना है जैसे हम लिख रहे थे पहले भी। ठीक है, तो आप कैसे लिखेंगे, देखिए t to the power minus n के कोफिशिएंट कहाँ है। अब देखिए t to the power minus n के कोफिशिएंट कहाँ होंगे, तो पहले मल्टीप्लिकेशन में चलते हैं, मल्टीप्लिकेशन में चलते हैं। ये रहा हमारा मल्टीप्लिकेशन, ध्यान से मल्टीप्लिकेशन को आप देखिएगा, ये हमारा मल्टीप्लिकेशन है। अब अगर मैं इस वन का मल्टीप्लाई इसके साथ करता हूं, जरा देखना, वन का मल्टीप्लाई अगर मैं इसके साथ करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, अगर मैं इस वन का मल्टीप्लाई पहले वाले के साथ करूंगा तो मुझे टी मिलने लगेगा ना, वन अपॉन में, लेकिन मुझे t to the power minus n के कोफिशिएंट चाहिए। तो यहां चलते हैं, देखो वन का मल्टीप्लाई अगर इस टर्म में कर दोगे, वन का मल्टीप्लाई इस टर्म में करोगे तो one multiplied by this number लिखा हुआ, तो यहाँ टी का पावर क्या है, एन है, और वो टी नीचे है, ऊपर जाएगा तो t to the power minus n बन जाएगा, और माइनस एन का कोफिशिएंट क्या होगा, minus one to the power n, n factorial x by two का पावर कितना, एन। ये हमारा सबसे पहला वाला टर्म होगा। ठीक, चलो बारी बारी से पहला दूसरा तीसरा टर्म लिखते हुए चलते हैं और फिर आगे सॉल्व करेंगे। तो हमारा सबसे पहला टर्म क्या होगा, सबसे पहला टर्म था हमारा minus one to the power n, n factorial x by two to the power कितना, एन। ये हमारा सबसे पहला टर्म है। अब जब ये सबसे पहला टर्म है तो दूसरा वाला टर्म क्या होगा, दूसरा वाला टर्म क्या होगा, दूसरे वाले टर्म को भी एक बार देख लें, फिर हम लोग सीरीज को जैसे हम लोग कंटिन्यूअस तरीके से आगे बढ़ाते हैं वैसे बढ़ाएंगे। अब देखना दूसरा वाला टर्म क्या है, प्रोडक्ट देखा जाए, दूसरा प्रोडक्ट, अगर मैं इस नंबर का मल्टीप्लाई, इस नंबर का मल्टीप्लाई इनके एन प्लस वन वाले टर्म से कर दूं, जरा देखना यहाँ पे, यहाँ टी का पावर वन है और यहाँ टी का पावर एन प्लस वन है और वो भी नीचे है, ये टी ऊपर है, नीचे वाला एक टी ऊपर वाले एक टी से कट जाएगा, नीचे एक टी पावर एन बचेगा, ऊपर जाकर टी पावर माइनस एन होगा, होगा कि नहीं। यहाँ देखो करना समझ में आया तो ऐसे देख लो यहाँ करके, T to the power ऊपर है into one upon t to the power n plus one है, एक टी से एक टी खत्म, ये ऊपर गया तो टी टू दी पावर कितना बचा माइनस एन, मतलब t to the power minus n का कोफिशिएंट हमें यहाँ से मिल जाएगा। ठीक है, हमें यहाँ से कोफिशिएंट मिल जाएगा मल्टीप्लाई करेंगे तो, और आएगा क्या एक्स बाई टू यहाँ भी है, एक्स बाई टू यहाँ भी है, तो एक्स बाई टू का पावर एन प्लस टू बन जाएगा, कोफिशिएंट में आगे वाले नंबर तो रहेंगे ही, और plus minus one to the power n तो कॉमन आ ही रहा है। ठीक है, वो सारे नंबर तो कॉमन आ ही रहे हैं। तो देखो जरा हम लोग चलते हैं, दूसरा कोफिशिएंट लिखते हैं, इसी का दूसरा वाला, बस दो कोफिशिएंट जहां तुमने लिख लिए उसके बाद तुम बस कंटिन्यूटी देखते हुए आगे बढ़ सकते हो। Minus one to the power कितना होगा, एन प्लस वन होगा, डिवाइडेड बाय कितना होगा, एन प्लस वन फैक्टोरियल होगा, और यहाँ कितना हो जाएगा एक्स बाई टू का पावर एन प्लस कितना हो गया, टू हो गया। हम लोग इस तरीके से अगर आगे चलेंगे तो अगला कोफिशिएंट मिलेगा minus one to the power n plus two divided by n plus two का फैक्टोरियल, फिर इसमें बढ़ाओ आगे एक्स बाई टू और पावर कितना हो जाएगा एन प्लस फोर, और सीरीज ऐसे ही आगे की ओर चलती रहेगी। ठीक है, अब देखो अब क्या करोगे, इसमें यह करना है कि minus one to the power n आगे कर लो, minus one to the power n सबसे बाहर निकाल लिया गया, क्या बचेगा यहाँ पे one upon n factorial x by two का पावर कितना एन, यहाँ कितना हुआ माइनस वन टू दी, अच्छा माइनस वन यहाँ बचेगा ना, यहाँ नेगेटिव आएगा, नेगेटिव आएगा क्योंकि minus one to the power n आगे गया है तो यहाँ नेगेटिव आएगा, नेगेटिव वन अपॉन कितना हो जाएगा एन प्लस वन का फैक्टोरियल, सही है। और यहाँ एक्स बाई टू का पावर कितना आ जाएगा एन प्लस टू, यहाँ से बाहर गया तो क्या बचा, यहाँ से बाहर गया तो बस minus one to the power n गया है, लेकिन माइनस वन का स्क्वायर तो बचा होगा तो वो प्लस में आएगा आंसर, तो one upon n plus two का फैक्टोरियल बचा है, <coughs> सॉरी एक्स बाई टू का पावर एन प्लस फोर, और यहाँ तुम्हारा सारा सीरीज ऐसे चलता रहेगा। ठीक है, यहाँ तक सही है, सारे कोफिशिएंट मैच हो गए और minus one to the power n common होकर बाहर भी निकल गया। क्या बचेगा हमारे पास, minus one to the power n तो ठीक है, सही है, इसको लिख सकते हैं, इसको कैसे लिखा जाए, इसको लिखा जाए माइनस, हमें नेगेटिव क्वांटिटी तो पहले पता नहीं है, हमें नेगेटिव वाली क्वांटिटी तो नहीं पता है ना, minus one to the power n हमने बाहर निकाल लिया है। अब देखो यहाँ वन वन अपॉन सारे नंबर ऐसे ही बन रहे हैं, ये बन रहा वन अपॉन वन अपॉन, इसको लिख सकते हो क्या जीरो, जीरो फैक्टोरियल, इसको लिखो ना minus one to the power zero, सही रहेगा, वन को लिख सकते हैं minus one to the power zero, zero factorial. अच्छा एन फैक्टोरियल को गामा में कैसे लिखेंगे, एन प्लस वन लिखेंगे, एक्स बाई टू का पावर कितना करेंगे n plus two into zero कर दें, कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं, तो पहले वाले टर्म को ऐसे चेंज कर दिया गया। ठीक, फिर यहाँ माइनस है तो plus minus one to the power one कर दो, और यहाँ कितना होगा वन फैक्टोरियल कर लो और गामा में कर देना एन प्लस टू, फिर कितना हो जाएगा एक्स बाई टू, फिर कितना हो जाएगा n plus two into one, और लास्ट यहाँ कितना करेंगे माइनस वन का स्क्वायर कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, वन ही आएगा, और कितना करोगे फिर टू फैक्टोरियल कर लो, टू फैक्टोरियल गामा में कितना हो जाएगा एन प्लस थ्री हो जाएगा, और यहाँ हो जाएगा एक्स बाई टू और पावर कितना n plus four, n plus four को लिखेंगे टू इंटू टू, और सीरीज ऐसे ही आगे की ओर चलती रहेगी। ठीक है, सीरीज चल रही है। Minus one to the power n, अब देखना minus one to the power zero divided by zero, और यहाँ कैसे लिख सकते हो, बताया था मैंने, इसको ऐसे लिख सकते हैं, सही है। एक्स बाई टू का पावर कितना हो गया n plus two into zero, यहाँ कितना होगा minus one to the power one, और ये कितना वन फैक्टोरियल, गामा में कितना हो जाएगा n plus one plus one लिख दो, x by two का power n plus two into one कर दो, माइनस वन का स्क्वायर, अब नीचे टू फैक्टोरियल छोड़ दो, इसको लिखा जाएगा तो n plus two plus one लिख दिया जाए, ठीक, और एक्स बाई टू और power n plus two into two, power n plus two into two, ठीक, और सीरीज ऐसे आगे चलेगी, ठीक है। अभी इसी चीज़ को हम लोग देखें समेशन के फॉर्म में कैसे लिखेंगे। अब लगाओ summation r from zero to infinitive. देखो जीरो है, वन है, टू है, मतलब माइनस वन का पावर are है, zero factorial, one factorial, two factorial, मतलब सिंपली कौन सा फैक्टोरियल, आर फैक्टोरियल. फिर कितना होगा n plus zero, n plus one, n plus two, मतलब एन प्लस आर, और प्लस वन तो सब में है तो प्लस वन यहाँ भी होगा, and then x by two कितना आ जाएगा यहाँ से, और ये बनेगा कितना एक्स बाई टू, और पावर कितना हो जाएगा n plus two into r है तो यहाँ आर हो जाएगा, ठीक है। जो पूरा वाला ये वाला टर्म लिखा हुआ है, ये हमारा कौन सा टर्म लिखा हुआ है, यही तो हमारा लिखा हुआ है समेशन। समेशन के साथ पूरा ये टर्म जे एन एक्स लिखा हुआ है, पहचानते होंगे इसको, यही तो हमारा जे एन एक्स है। तो कितना हो गया minus one to the power n, और ये कितना हो गया जे एन एक्स, ठीक। इसका क्या मतलब हुआ, अगर आप t to the power n का कोफिशिएंट, हम t to the power n का कोफिशिएंट देख रहे थे तो मुझे जे एन एक्स मिला, और t to the power minus n का कोफिशिएंट देख रहे हैं तो मुझे जे एन एक्स मिला, लेकिन minus one to the power n से मल्टीप्लाई करने के बाद जे एन एक्स मिला हुआ है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ पता करनी थी कि मैंने अगर एक्सपेंशन किया था, किस टर्म का एक्सपेंशन किया था, e to the power x by two t minus one by t का एक्सपेंशन किया, तो t to the power n के कोफिशिएंट कलेक्ट करने पे वो जे एन एक्स था, और t to the power minus n के कोफिशिएंट कलेक्ट करने पे वो भी जे एन एक्स था, लेकिन आगे मल्टीप्लाई था minus one to the power n से, ठीक है। बात समझ गए। तो मुझे ये प्रूफ करना था कि यही हमारा generating function है। तो देखो इस तरीके के एक्सपोनेंशियल फंक्शन को हम बोलते हैं generating function, जो कि हमारे bessel function को ही क्या कर देता है, जनरेट कर देता है, ठीक। जनरेट करता है t to the power n के कोफिशिएंट पे जे एन एक्स देता है, t to the power minus n के coefficient minus one to the power n times J N x देता है, ठीक है। तो ये बात आप समझ गए होंगे कि किसी लिए हम इस एक्सपेंशन को generating function का नाम दे रहे हैं, ठीक है। हेंस प्रूफ्ड, हेंस प्रूफ्ड, ठीक। हमने ये देखा कि t to the power minus n के कोफिशिएंट जो होंगे वो टी टू द पावर, देखो ये t to the power minus n के कोफिशिएंट हमने मैच कराए, कोफिशिएंट को थोड़ा बहुत सेलेक्ट करके इधर उधर चूज करने के बाद जे एन एक्स बनाने का फॉर्म का ट्राई करेंगे, जे एन एक्स बन गया तो minus one two time multiply भी था, ठीक है। तो ये हमारा पहला पार्ट और ये हमारा दूसरा पार्ट। तो देखना सबकी स्क्रीनशॉट लेकर रखो, सारे तुमको कवर करने हैं, ठीक है। वीडियो देखते देखते आप इसके नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, generating function पूछा जाता है पेपर में कि generating function क्या होता है, generating function में हम लोग J N x, t to the power n और t to the power minus n के कोफिशिएंट मैच करा के हम लोग क्या निकालते हैं, ठीक। तो ये हमारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप करेंगे, ठीक है। तो हमने bessel function कंप्लीटली क्या कर दिया है, फिनिश कर दिया है। कुछ और क्वेश्चन अगर बचते होंगे bessel function को तो वो आपको वीडियो के बीच में करा दिए जाएंगे। तो orthogonality condition, generating function, recurrence relation और कंप्लीट सोल्यूशन bessel function का पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। इतना पढ़िए। Till then take care, all the best.